चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा कालापन आ गया है तो आज की ये रेमेडी जिस तरीके से बता रही हूँ, अगर कर लेंगे तो स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगी। और फिटकरी को जिस तरीके से बता रही हूँ, अगर लगा लिया तो चेहरा लाइटें मारेगा, इतना ज़्यादा ग्लो करेगा कि हर कोई पूछेगा क्या लगाया है। तो चलो स्टार्ट कर लो मेरे साथ में इस रेमेडी को। बस तरीका आपको देखना होगा कैसे हमने इसको बनाना है और लगाना है। स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी? बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि दी स्किन ना काली पड़ने लग रही है, बिना किसी रीजन के काली पड़ रही है। तो मैं यहाँ पे एक चीज तो क्लियर कर देती हूँ कि बिना रीजन के कोई काम नहीं होता है, जो है वो चेंज हो रहा है। अभी बारिश की तरफ मौसम जा रहा है और बारिश में आपने देखा होगा स्किन के ऊपर चिपचिपापन बहुत ज्यादा बनता है, स्किन के ऊपर पसीना बहुत ज्यादा बनेगा, चिपचिपापन अगर रहेगा तो स्किन के ऊपर डर्ट, मैल, पॉल्यूशन भी ज्यादा जमेगा। अगर इसको आप ढंग से क्लीन नहीं करते हैं, डीप क्लीनिंग नहीं करते हैं तो स्किन काली भी पड़ने लगेगी। लेकिन इसके साथ ही स्किन के ऊपर आपके ना अनइवन स्किन टोन बनता जाएगा, फेस का कलर अलग दिखेगा, गर्दन का कलर अलग दिखेगा, तो स्किन बहुत ज्यादा गंदी लगने वाली है। तो आज की जो रेमेडी होने वाली है बहुत ही ज्यादा सुपर्ब होने वाली है, भी काम करेगी, आपके पोर्स को श्रिंक करेगी। साइन ऑफ एजिंग किसी भी प्रकार के हो, रिंकल्स, फाइन लाइंस हैं, चाहे एजिंग की वजह से सैगिंगनेस बहुत ज्यादा हो रही है, स्किन लटकने लग गई है, आज की रेमेडी सुपर काम करने वाली है। इनको प्रेप कैसे करना है इस रेमेडी को लगाने के लिए वो भी बहुत जरूरी है, तो प्लीज उसको देखिएगा जरूर वीडियो के बाद में। और उसके बाद में क्रीम कौन सी हमें लगानी चाहिए हमारी स्किन के ऊपर, ड्राइनेस से अपनी स्किन को।
चाहे आपकी एज कुछ भी हो गई हो, तीस हो, चालीस हो, पचास हो, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो, स्किन के ऊपर अगर कालापन होता है, दाग धब्बे होते हैं या चेहरे के ऊपर झाइयां बहुत ज्यादा दिखती हैं तो हर किसी को बुरा लगता है। ये जो चीज आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये है एलम यानी कि फिटकरी, जो कि हर घर में अमूमन पाई जाती है। आप ये पिंक कलर की भी देखे होंगे और ये व्हाइट कलर की भी है, दोनों में से जो भी आपके पास हो आप यूज कर सकते हैं। पिछले बार वाले वीडियोस में बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन था व्हाइट ले या पिंक ले, ठीक है जी। तो ये आपने गट्टी ले लेनी है और इसको आपने हल्का सा क्रश कर लेना है। हमाम दस्ता हो, कूटनी हो, जिसमें भी आपको इसको इजी लगे उसमें आपने इसको डाल के हल्का सा तोड़ लेना है, ठीक है जी। फिटकरी के गुण होते हैं हमारी स्किन को टाइट करने के। उसका जो प्रॉपर्टी होती है फिटकरी की, वो आपकी स्किन को टाइट करती है, ड्राई करती है, आपके ओपन पोर्स को श्रिंक करके आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने में बहुत हेल्प करती है। साथ में आपकी स्किन की जितनी भी इम्प्योरिटीज होती है उसको निकालने में फिटकरी एक बहुत ही मैजिकल काम करने वाली है। तो हमने क्या करना है, पहले इसको कूट लेना है क्योंकि उसके बाद ही हम इसका नेक्स्ट स्टेप कर सकते हैं। अगर ये गट्टे के गट्टा आप यूज करेंगे तो आपका मिक्सी या जो भी जिसमें भी आप इसको ग्राइंड करेंगे आगे जाके वो खराब होने के चांसेस है, ठीक है जी। तो हमने पहले हल्का सा इसको क्रश कर लेना है हमाम दस्ता कूटने में, उसके बाद में हमने इसको मिक्सी के जार में डाल के एकदम बारीक पीस लेना है। देखिए इस तरीके से हम इसको जार में डाल लेते हैं। आशा करती हूँ आपको अभी तक वीडियो थोड़ा सा अच्छा लग गया होगा, आपको समझ में आ रहा होगा। आज तो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर दे दीजिएगा, ठीक है जी। चैनल का नाम रेखा सिंह है, वो तो आपने देख ही लिया है।
तो हमने क्या करना है, हमने इसको ग्राइंड करके इसको पीस लेना है। देखिए अगर आप पीसेंगे नहीं तो जब आप अपनी स्किन पे इसको लगाएंगे तो आपकी स्किन के ऊपर ये रैश दे सकती है। तो आपको पीसने के बाद में इसको बढ़िया से छानना है, क्योंकि छानने के बाद जब हम इसको अप्लाई करेंगे तो एकदम स्मूथ काइंड ऑफ टेक्सचर हमें मिल जाएगा और ये हमारी स्किन के ऊपर आराम से हम लगा सकते हैं। फिटकरी की प्रॉपर्टीज आपको मैंने बता दी है, स्किन को टाइट और ब्राइट करती है, लेकिन साथ में ये आपके स्किन के एक्ने को फेड आउट करती है। अगर आपके चेहरे के ऊपर बहुत ज्यादा डार्क स्पॉट्स है, बहुत ज्यादा कालापन आ गया है, तो फिटकरी आपके उन प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिलाएगी। इसके साथ ही अगर आपका टेक्सचर बहुत ज्यादा खराब हो गया, जैसे बहुत लोग बोलते हैं हमारा तो चेहरा बहुत ज्यादा खुरदरा हो गया है, बहुत ज्यादा रूखा हो गया है, तो ये आपकी स्किन का जो टेक्सचर है उसको भी इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करती है। अगर आपने देखा होगा पहले के जो हमारे बड़े पापा वगैरह होते थे, उनके जो शेविंग किट होता था उसमें हमेशा ये फिटकरी का पीस रहता था। क्यों? क्योंकि एक तो कटे फटे के ऊपर जब हम लगाते हैं तो ब्लड को रोकती है, साथ में ये पानी को भी प्योर कर देती है। ठीक है, तो देखिए इस तरह से हमने इसको पीस के ले लेना है और किसी भी डिब्बे में आपने इसको करके रखना है। ये आराम से आपकी दो तीन महीने की रेमेडीज के लिए काफी है। तो ये पांच छह चम्मच है तो मैंने इसको रख दिया है। आज के लिए हम कितना ले रहे हैं, हम ले रहे हैं वन फोर, एक चम्मच का जो चौथा हिस्सा होता है वो हमें एक रेमेडी के लिए यूज करना है। ज्यादा भी यूज नहीं करना है। मैं आपको इसके फायदे और नुकसान दोनों बताऊंगी, क्योंकि फिटकरी लगाने के फायदे भी बहुत है और नुकसान भी है अगर आपने इसको सही तरीके से नहीं लगाया तो। इसी रेमेडी में मैं आपके साथ में शेयर करूंगी एक नाइट क्रीम जो रिंकल्स और फाइन लाइंस के ऊपर भी आपके काम करेगी, स्किन के ऊपर लाएगी गजब का ग्लो। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इसमें बताती रहूंगी आपको बीच बीच में।
जितना हमने फिटकरी लिया था उतना ही हम इसमें कस्तूरी हल्दी लेंगे, यानी कि वाइल्ड टर्मरिक। पिंच ऑफ अगर लगे तो वो लेनी है, अगर वाइल्ड टर्मरिक नहीं है तो किचन की हल्दी लीजिएगा, बहुत ही कम क्वांटिटी में। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक एडिशनल चीज जो कि है हमारा फ्लेक्स सीड और ओट्स का पाउडर। ये दोनों में प्रोटीन, विटामिन, फाइबर कूट कूट के भरा है, जो हमारे एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करेगा। तो ये आपने डेफिनेटली डालना ही डालना है। कैसे इसको बनाना है, फ्लेक्स सीड को और ओट्स को आपने ग्राइंड कर लेना एक एक चम्मच, आपका पाउडर तैयार है। इसको आप रेगुलर तौर पे लगा सकते हो, स्किन की इलास्टिसिटी के ऊपर भी बहुत बढ़िया काम करता है। अब क्योंकि हम इसमें फिटकरी डाल रहे हैं तो हो सकता है ड्राई स्किन वाले इससे थोड़ा सा घबरा जाए, घबराने की जरूरत नहीं है। उसको बैलेंस करने के लिए हम इसमें डालेंगे ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है, सॉफ्ट रखती है, मुलायम रखती है, हाइड्रेशन देती है। हमारी स्किन के ऊपर एक जो स्किन की आउटर मोस्ट आउटर लेयर होती है उसको प्रोटेक्ट करती है। हमारी स्किन अगर बहुत जल्दी इरिटेट हो जाती है, किसी भी चीज से हमारी स्किन डिसबैलेंस हो जाती है, तो आपको ग्लिसरीन का यूज अपनी स्किन पे करना चाहिए। ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करती है बहुत सारी प्रॉब्लम से।
अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे हनी, यानी कि जिसमें कि नेचुरल ह्यूमेक्टेंट पाया जाता है। अगर हनी आपको नेचुरल वाला मिल जाता है, प्योर वाला मिल जाता है तो नथिंग लाइक it, और तो कुछ चाहिए ही नहीं। लेकिन अगर नहीं है, क्योंकि हम शहर में रहते हैं, तो आप कोई भी हनी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच आपने हनी यहाँ पर यूज़ ज़रूर करना है। हनी भी आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। देखिए ड्राई स्किन कभी भी रहेगी ना, उस पर रिंकल्स, फाइन लाइन, झुर्रियाँ, झाइयाँ ज़्यादा दिखाई देती हैं। तो स्किन को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा आपको मॉइस्चराइज करके रखना ज़रूरी है। ठीक है जी, यहाँ तक समझ में आ गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कोई भी एक असेंशियल ऑयल आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मैं ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ, आप इसमें विटामिन ई ऑयल भी डाल सकते हैं, एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं, आप यहाँ पे रोगन बादाम शीरीन भी डाल सकते हैं, आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं। लाइक जो भी फे, फेशियल्स के ऑयल है ना, वो आपको ज़रूर ऐड ऑन करने हैं इस रेमेडी में। लास्ट में हम इसमें डालेंगे एलोवेरा जेल। मार्केट वाला ले रही हूँ, घर वाला अगर आपको सूट करता है आप यहाँ पे यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। लेकिन फिर आप इस रेमेडी को बना के मत रखिएगा, तुरंत बनाइएगा, तुरंत लगा दीजिएगा अगर आप प्लांट वाला यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि प्लांट वाले में कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं होते हैं तो इस रेमेडी को खराब होने के चांसेस रहेंगे। तो फ्रेश बना के फ्रेश लगा सकते हैं। अगर आप इसको दो से तीन बार के लिए बना के रखना चाहते हैं तो आप मार्केट वाला एलोवेरा यहाँ पर यूज करेंगे। ठीक है जी, समझ में आ गया यहाँ तक आपको? चलो बढ़िया है। इसके साथ ही इसको लगाने का जो तरीका है उसको प्लीज देखिएगा। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी स्किन को प्रेप करते हैं, तैयार करते हैं। उसके लिए मैं ले रही हूँ दही, मतलब घर में रखा हुआ जो दही है वही मैं ले रही हूँ, डायरेक्ट अपनी स्किन के ऊपर लगा रही हूँ। दही से बढ़िया क्लींजर, डीप क्लींजर अगर आप करना चाहते हैं तो दही से बढ़िया और कोई चीज़ नहीं है। दही आपको लेके अपने चेहरे पर मसाज करनी है और तब तक करनी है जब तक ये दही एकदम आपकी स्किन के अंदर चले ना जाए। और उसके बाद में हल्का सा आप टैप करके टिश्यू पेपर से इसको क्लीन कर सकते हैं, जैसा कि मैंने कर लिया है। दो से तीन मिनट की मसाज आपको ज़रूर लेनी है इसके लिए, क्योंकि हमारी रेमेडी में फिटकरी है जो हमारी स्किन को ड्राई कर सकती है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको करेंगे और उसके बाद में अब आप इस रेमेडी को लगाएंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको याद दिला देती हूँ कि आपने बिल्कुल भी अपनी स्किन के ऊपर मसाज नहीं करना है, क्योंकि इसमें फिटकरी है और फिटकरी का नेचर होता है ड्राइनेस का, ये आपकी स्किन के ऊपर रैश दे सकती है। तो आपने सिर्फ और सिर्फ इसको अपने स्किन के ऊपर अप्लाई करना है। नो मसाज प्लीज, गलती से भी मसाज मत कर लीजिएगा। टाइम देख के अपनी इस रेमेडी को लगाना शुरू करिएगा। मैंने टाइम देख लिया है ऑलरेडी और एक से डेढ़ मिनट लगेगा अप्लाई करने में और टोटल पाँच मिनट ही हम इस रेमेडी को अपने चेहरे पर लगा के रखेंगे। तो प्लीज़ टाइमिंग का ध्यान दीजिएगा आप लोग भी। जब भी आप फिटकरी की रेमेडी कोई भी लगाते हैं, चाहे वो दही वाली मेरी रेमेडी है फिटकरी की, या फिर जैसे भी मैंने फिटकरी की रेमेडीज आपके साथ शेयर किया हैं, प्लीज़ उसमें टाइमिंग का ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो ये हमने लगा लिया है। टाइम मैं जैसे आपको दिखा ही रही हूँ, तीन मिनट बाकी हैं। तीन मिनट के बाद में मैं इसको क्लीन कर लूंगी अपने चेहरे पर, फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका रिजल्ट क्या आया है। तो देखिए मैं आपके सामने इसको क्लीन कर रही हूँ, रिजल्ट आपके सामने है, कितना बढ़िया से क्लीन हो गया है। इसके बाद में अब हम तैयार करेंगे हमारी एक नाइट क्रीम, जो कि हम बनाएंगे एलोवेरा और कोई भी एसेंशियल ऑयल के साथ में। आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स करना है, थोड़ा सा हथेली को गर्म करना है, उसके बाद में आपने इसको लगाना है। अच्छा, ये आपकी आंखों की पफीनेस को भी दूर करेगी, डार्क सर्कल को भी हटाएगी। और इस रेमेडी को आपने रात को सोने से पहले करना है और उसके बाद में इस तरीके से आप मॉइस्चराइज लगा के सो सकते हैं आराम से, ताकि इस रेमेडी का आपको भरपूर फायदा मिल सके।
ये आपको आज की रेमेडी आशा करती हूँ आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। इसको एक बार आप करके देखिए, लेकिन यहाँ पर मैं ये भी कहूंगी क्योंकि ये इंस्टेंट फेयर करती है स्किन को, तो ऐसा नहीं है कि आप इसको रोज रोज लगा लें। आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार ही कीजिए। इसके अलावा भी बहुत सारी रेमेडीज हैं, उनको भी एक बार ट्राई करके देखिए। लेकिन ये जो फिटकरी वाली रेमेडी होती है इसको हमें बहुत ज्यादा भी एक्सेस भी नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि स्किन के ऊपर एक्सेस लगेगी तो स्किन बहुत ज्यादा ड्राइनेस की तरफ जाएगी, जो हमें नहीं चाहिए। स्किन जितनी ज्यादा मॉइस्चराइज रहे, जितना ज्यादा हमारी स्किन के ऊपर हाइड्रेशन रहे, उतना अच्छा रहता है। तो इसको आपने करना है हफ्ते में दो से तीन बार। अगर ऑयली स्किन है, अगर ड्राई स्किन है तो हफ्ते में एक बार काफी रहेगा। स्किन के बुढ़ापे से अगर आपको निजात पाना है तो भी आप इस रेमेडी को बहुत आसानी से कर सकते हैं। हफ्ते में दो से तीन बार आप कर लिया कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है जी, टाइमिंग का ध्यान रखिएगा जिस तरीके से मैंने आपको इसमें बता ही दिया है। तो आशा करती हूँ ये रेमेडी को आप करने के बाद में अपने कमेंट मेरे साथ शेयर जरूर करेंगे, क्योंकि आपके जब कमेंट आते हैं ना तो वो हमें बहुत ज्यादा बूस्टअप देते हैं और नई रेमेडीज बना के लाने के लिए नए आइडियाज आते हैं कि क्या-क्या आपकी प्रॉब्लम चल रही है, आपकी स्किन किस चीज से जूझ रही है, आपकी स्किन के ऊपर अभी कौन सी चीज की जरूरत है। तो अगर आप मुझे कमेंट करेंगे, उसमें आप अपनी प्रॉब्लम मेरे साथ शेयर करेंगे तो डेफिनेटली मैं वीडियोस उसके ऊपर बना के लाने की और जल्दी कोशिश करूंगी। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट रेमेडी के साथ में। Bye bye.